पुतिन ने अब यूक्रेन से भी बड़ा टार्गेट सेट कर लिया है पुतिन अब यूक्रेन से आगे बढ़ना चाते हैं और उनका लक्ष दुनिया में बहुत ही बड़ी तवाही का गवाब बन सकता है पुतिन ने एक ऐसी संदी से हाथ खीच लिया है जो यूरोप में युद्ध रोकने के लिए बनाई गई थी अब दर है कि पुतिन पूरे यूरोप पर किसी भी वक्त आमला कर सकते हैं ऐसा हमला जो सोचा ना था ऐसा धमाका जिसकी शौक वेव में ढहे गया एक बड़ा इलाका धमाके के बाद क्या हुआ दिल संभाल लीजी तस्वीरे बेचैन कर सकते हैं रेस्क्यू टीम लोगों को बचाने के लिए भागती है हर तरफ मलबा ही मलबा है इमारते गिरी हुई है लोग मलबे के अंदर फसे हुए हैं और अब जिन्दा लोगों की तलाश की जा रही है चिला चिला कर पूछा जा रहा है कि क्या कोई जिन्दा बचा है कौन कहां फसा है ये युद्धकी सबसे खतरनाक तस्वीर है जब मौत और जिन्दगी के पीच कुछ सेकंड का वासला होता है मलबे में एक शक्स दबा हुआ मिलता है बाहर निकले उसके हाथ को थाम लिया जाता है और फिर मलबा हटाने का काम शुरू हो जाता है पूरी कोशिश है कि किसी तरहा उसे जल्द से जल्द निकाल लिया जाए एक जिन्दगी बचा ली जाए मलबे में दबे हुए शक्स को किसी तरहा निकाल लिया जाता है वो होश में नहीं है लेकिन सांसे बता रही हैं कि जिन्दगी बचाई जा सकती है रेस्क्यू में लगे लोग उसे फॉरन एमर्जेंसी ट्रीटमेंट के लिए ले जाते हैं ये है युद्ध की सबसे भयावे तस्वीर और रूस की फॉज बता रही है कि युकरेन का जो हाल हुआ है वो पूरे यॉरप का खुसकता है क्योंकि पूरे यॉरप में टाइन बम फिट करने का वैसला किया है क्या ऐसा बम लंदन में फिट किया जाएगा क्या ऐसा बम पैरिस में लगाया जाएगा क्या बर्लिन में भी इसी बम की टिकटिक वाली आवाज सुनाई देगी क्या इटली की राजधानी रोम भी पुतिन की निशाने पर है? क्या ये टाइमबम बेल्जियम से लेकर चगण राज्य में भी लगाया जाएगा? यॉरप के बड़े बड़े शेहरों से लेकर छोटे देशों जैसे एस्टोनिया, लाटिया, लिथवानिया और युक्रीन की मदद करने वाले स्लोवाकिया से लेकर दिन्मार्क में भी फिट किये जाएंगे? It was our solidarity which improved our position. Solidarity amongst the EU and NATO and with our partners. In response to Russia's full-scale invasion on Ukraine, NATO allies increased their presence on the eastern flank. And we will continue to do so also through the decisions we take at the NATO Summit in Vilnius next month. Putin की देश्रत बहुत ज्यादा है क्योंकि Putin ने एक बड़ी हथियार संधी तोडने का फाइनल फैसला कर लिया है. इस संधी का नाम है CFP, यानि Treaty on Conventional Armed Forces in Europe. 1990 में हुई CFP संधी के मताबक यॉरप में NATO और सूवियत दोर के देश एक तैत आदाद से ज्यादा हथियार नहीं रख पाएंगे. इन में टैंक भी होंगे, तोब भी होंगी, हेलिकाप्टर और फाइटर जेट भी होंगे, ताकि यॉरप में सेनाओं के बीच संतुलन बना रहे और युद्ध की नौबत ना आए. लेकिन अब इस संदी से पूरी तरह बाहर निकलने के बाद पुतिन के हाथ खुल चुके हैं, पुतिन अब बड़ा फैसला ले सकते हैं, पुतिन अब और खतरनाथ हो चुके हैं, पुतिन क्या करेंगी, इसे लेकर यॉरप के बड़े-बड़े देशों की राजधानी में पसरा है, यॉरप के बड़े-बड़े शेहरों में पुतिन के फैसले ने टाइम बंब फिट कर दिये हैं, ये बंब फटे तो पूरा यॉरप फटेगा, ये बंब फटे तो हजारों लाखों जान जाएंगी, पुतिन के फैसले का सबसे बड़ा शिकार इस वक्त जो शेहर बन सकते हैं, उनके बारे में जान लीजिये, क्योंकि पुतिन को तबाख करने के लिए जिन हथ्यारों का इस्तमाल जेलिंस्की कर रहे हैं, वो इस वक्त यॉरप से ही आ रहे हैं, अमेरिका तो बड़ी फंडिंग कर रहा है, हथ्यार और उनका सप्लाई रूप यॉरप ही बना हुआ है, और इसी बात से पुतिन को सबसे ज्यादा नफरत हो गई है, पुतिन अब बदला लेना चाहते हैं, और वो ऐसा करते वक्त पूरे यॉरप पर आग बरसाना चाहते हैं, पुतिन के फैसले का सबसे बड़ा असर लंदन पर पढ़ सकता है, ऐसा हुआ तो ये शेहर तबाख हो जाएगा, पुतिन के फैसले का असर बर्लिन पर पढ़ सकता है, पुतिन का थमाका पैरिस में भी देखने को मिल सकता है, ऐसा ही हमला रोम में भी हो सकता है, पुतिन के इस गुसे की बड़ी वजा है, इसके बारे में वो पूरे नेटो को बार बार रहे हैं, लेकिन अब तक नेटो नहीं माना है, इसलिए पुतिन के टार्गेट पर यॉरप के चार देश है, प्रिटन, फ्रांस, इटली और जर्मनी, इनी चार देशों से जेलिंस्की ने युद का चंदा इकठा किया है, हाल ही में जेलिंस्की ने यॉरप के चार देशों हालकि इस दोरे से पहले ही जेलिंस्की को स्ट्रॉम शेडो मिजाइल मिल चुकी थी, और अब तक जेलिंस्की इस क्रूज मिजाइल से कुछ खास नहीं कर पाए हैं, अब देखिए जेलिंस्की को जर्मनी से मिली तूप का खतरनाक रूप, रूस के ठिकानों पर आग के पर कयामत बनकर तूट रही है, ये पकमूत का वो बचा खुचा इलाका है, जहां जेलिंस्की की फॉज अब भी मौजूद है, और यहां जर्मनी की इस दोप ने रूस के आगे घुटने टेकने से इंकार कर दिया है, ये तोप एक मिनट में 155 mm के 9 डूले दाग सकती है, इ क्योंकि ये टैंक तूमा क्यारियर पर माउंट करके बनाई गाई है. सवाल है कि जब पुतिन ने हथियार संदी, CFE यानी Treaty on Conventional Armed Forces in Europe को तोड़ने का वैसला किया, तो इस से होगा क्या? उतरी यॉरप में नौडिक देशों को आशंका है कि रूस अपने में लैंड के साथ साथ कलिनिन ग्राथ में बड़े पैमाने पर हथियार इकठा कर सकता है, और इसी जगा से पूरे यॉरप पर बंबारी हो सकती है, क्योंकि संदी से निकलने के बाद पुतिन जितने चाहे हथिया यॉरप के बीचों बीच अपने इस इलाखे में रख सकते हैं, कलिनिंग्राथ से स्वीडन की दूरी 870 किलोमेटर है, कलिनिंग्राथ से डेन्मार्क की हवाई दूरी 514 किलोमेटर है, कलिनिंग्राथ से फिनलेंड 1000 किलोमेटर दूर है, वहीं कलिनिंग्राथ से पिरेंट और नॉर्वीजियन सागर में 14 घंटे से ज्यादा देर तक नुकलिर बम वर्शक उड़ाएं हैं। तब से नॉर्डिक देश साथान हो गए हैं। राद के अंधेरे में रूस के नुकलिर बॉमर की उड़ान को यॉरप परमाणू युद्ध की सीधी चैतावनी के तौर पर देख रहा है। ये हवाई हमले कर सकता है, मिजाईल अटैक कर सकता है। कलिनिन ग्राद बाल्टिक सागर से लगा इलाका है। रूस की नौसेना के बाल्टिक सागर बेड़े का मुख्याले भी कलिनिन ग्राद में है। कलिनिन ग्राद 223 किलोमेटर के इलाके में फैला है। ऐसा माना जाता है कि कलिनिन ग्राद में रूस ने परमाणू हत्यार लगा रखे हैं। युक्रेन पर हमला करने के बाद रूस ने कलिनिन ग्राथ में ही परमाणू हमले का भ्यास किया था। रूस की कई परमाणू हमला करने में सक्षम पंडबियां इस बेस पर तैनात रहती है। ऐसे में अगर नौडिक देशों से रूस का युद्ध हुआ तो उन्हें आशंका ह कि रूस इस बेस से परमाणू हमला तक कर सकता है। रूस लंबे वक्त से संधी को तोड़ना चाहता था। पोतिन का एलान तो बस अब चारिकता कही जाएगी। रूस बार बार ये कहता रहा है कि रूस के खिलाफ नेटों की गुडबंदी ऐसी हुचकी है कि उस से किसी बनता जा रहा है कि वो माजूदा सिस्टम को फेर से पर्क है। दानी निदरलंदों यह नमेरेने बीट पेर्वह रीड़ाह तेह तो ट्रेनिरूएट उक्राइन्सकी पिलोटों रबोत ना जापदना समलेटों ना यह ज़लाने पन्राइट से गिगिमोन एटी स्ट्राने प्रवड़ित अक्टिवन प्रवड़ित विवर्पेशिक दिलाख ने एवरपेशिक फोर्म अग्ली वशिंग्टों पुतिन इस वक्त बहुत ज्यादा बीचैन है। वास्को पर ड्रून एटाक के बाद तो पुतिन किसी चीज़ को भी परदाश्ट नहीं कर पा रहे पोति है को जबेशिक चा विवर्पे संग धिरे धिरे समग्ने लागे यू के एग्ड दिपल्पत जोजफ प्रर्ल की एगवाद पाद गोट जए समग्ये। 深入 और उस्क已經 मुत कु ब्रुआ कने डाहे गान येता है rust-ered- घग्जय झाया एक कासू को मटन्रात के थरॉाग के लिए के लिए उन्टका Cाया जवाना ये लिए कि आ लेका खें झाला रूसे मेल को ना उत में लाग्जा लेता है क Kung L safety on the HP are are, faint myEl-Co में isn'tāp PapटAlright नहीं करेंगे जब तक वो जीत नहीं जाएंगे इस वक्त युकरेन का युद्ध बहुत ही खतरनाख दौर में पहुँच चुका है खतरा पूरे यॉरप पर मंड़ा रहा है इस युद्ध को डेढ़ साल पूरे होने वाले हैं लेकिन क्या ये युद्ध रुकेगा क्या ये ह कर दो कि अंडू कर दोगा हुड का दो